अलो स्टुडेंट आज हम पढ़ेंगे पेथों के अंदर फिमेल जनाइटल सिस्टम फिमेल जनाइटल सिस्टम के अंदर हम पढ़ेंगे आज ब्रेस्ट कार्सिनोमा जया ब्रेस्ट कार्सिनोजन इसका बोलता है या फिर ब्रेस्ट का कैंसर इसको बोलता है आप देख सकते हो अगर ब्रेस्ट केंसर की बात करते हो आप देखने को मिलेगा आपको वोमें गंदा देखने को मिलेगा और इंसीदेंसी मॉर्टिलिटी बहुत ज्यादा है आप इसको डॉबलप कंट्री और जो डवलोपिंग कंट्री है उनके अंदर आप इसको देख सकते हो UTI-LOGICAL FACTOR की बात की जाय है, the exact UTI-LOGICAL FACTOR UNCLEAR, but a large number of risk factors have been identified by include. इसके जो risk factors, मैंनों की risk factor है, वो UX और उन्ज्स Factory है, लेकिन कुछ risk factor है, जिसका मैं इन्दर include किया है. फर्श देखते हैं, family history, family history कना देखते है, the breast cancer is most common in women with first degree relative mothers, father, brother and sister. जो breast cancer है most common उनके अंदर जड़ा देखने को मिला है जिनको पहले family के अंदर इस्ट्री है किसी को breast cancer उनकी family के अंदर हुआ है जैसे किसी mother को हुआ है, father को हुआ हूँ, sister को हुआ हूँ या फिर उसको brother को हुआ हूँ है तो उसके अन्द इस्टी है अगर व्यस्ट कैंसर की फ्रमली नदर तो यह व्यस्ट कैंसर कोज कर सकता है मैंक ठेकते होर्मुन फेक्टर कौनों से ईस्टोजन लेविल और पॉमल्ले असोसेट्ट स्यर उस्ट कैंसर अधिस अकर्च इन कंडिशन लाइक अर्ली मिनार के सकता है कि इसके कंडिसन में देखते हैं अरली मिनार्के में मतलब किया होता है जैसे ही में अरली मिनारके स्टाट होता है और अगर यह में सब्सक्राइब मिनार के नॉर्मल ही होता है वो ब्रेस्टे चांसे बड़ जाता है थैंड मेनोपोस का मतलब होता है सेल्जन ऑफ मेंस्टवन साइके यानिकी उन लेडिजी जो के अंधर मेंस्ट्वन साइके लीए वह उसका सेल्चन या उसका जो आना स्टॉप स्टोफ हो जाता है बिल्कुल जैसे ही 50 साल के बाद यह 55 साल के बाद लेडी के अंदर मेश्टूटष साइकल आना स्टोफ हो जाता है हर्मोनल चेंडिस के काराण जिसमें एफेसे集क का लेविल कम होता है एस्टोजन का लेविल बोड़ी के लिए बढ़ जाता है After a lag N מד μवह करता है लेकि यहपी हों बात करता एक लेट मेन पाल्ड लेट मेननपोंच लेक्ट मेन के काराण मल्टी ग्रेवेड़ इस干े नुल्ली पेरस यह आती है यह प्रेंगनल लेड़ी है जो फर्सट देख रहें जो फर्स्स पर प्रेंगनल लेड़ी है वो 30 साल के बाद हुई है तो ऐसी फिमेलों वो अंदर आपको ब्रेस्ट गेंसर ज्यादा देखने को मिल सकता है इसके अंदर आता है आपका लाज अनिमल फैट बहुत ज्यादा मातर मांकर अनिमल पेट आप ले रहे हो तो उन पेवेक्टी कांदर ब्रेस्ट कांदर हो सकता है होता है यह केलोरी ज्यादा ले रहे हो हाइऑ की दो सकता हैactions देखते हम breast cancer से इंदर breast lesion से इपिधिलियल, hypofresia and the risk for developing carcinomis. पैसेंट पैसेंट आपको present देखने, Heepitheliar, Hypofresia, इसको थे पर निटेन के अंदर क्या होता है कासिनोंप अधिकी के बात करता है तो कर दो कासिनों की बात करते है कि नचिट के क्लासिबिकसिन की बात करते है तो, carcinoma is the breast, is more common left breast, नगी जादा देखना देखना कुम मिलता है, then right breast जादा बेखना कुम मिलता है, than right breast. It is commonly involved in the upper outer quadrant of the breast. Most common देखना कुम मिलता है, आपको breast carcinoma, upper outer quadrant of the breast. The cancer may be rarely but little, some of the common tumour are listed. इसकर नगी जादा देखना कुम मिलता है, non-invasive cancer or invasive cancer. इसके बाद हम देखते है इसके बाद हम देखते है separate spread of breast cancer breast cancer usually spread through the lymphatic channel to the produce enlargement of the lip node mostly axillary lip node followed by internal membrane node and other node tumor may be also undergo hematogenous root hematogenous root commonly spread lymphatic channel which enlargement lip node axillary lip node mainly enlarge internal memory node with hematogenesis root tumor next clinical profile diagnosis it is the clinical carcinoma it is the clinical carcinoma breast present with the pen less palpable mass to the head of the consistency in the initial state mass is mobile and the mass is fixed of the underlying cell chest wall initial stage in the center mass palpable and fixed chest wall chromium giving the ever over laying skin ulceration it is the risk of skin ulceration you can see and nipple and areola मैं भी निपल और एरिवला जो होता है ब्रेश्ट के अंदर वो नोर्मल देखने हो बहुत आपको डाइग्नोसिस ब्रेश्ट के इंसर की वो किल्निकल एक्जामिनेशन पर कर सकता है मैं भी ग्राफिम में कर सकता है फाइन निडल एस्पिरेशन ब्रेश्ट कार्सिनोसिस की बात की जाए तो वो था फाइन निडल एस्पिरेशन बाइस्पी और बेट सेल्फ एक्जामिसन अर्ली डेक्ट करने के लिए यूज में लेते हैं तो यह था हमारा ब्रेश्ट के इंसर पैतलो जी करने नेक्ट अब इसके बाद हम नेक्ट टॉपिक पढ़ाएंगे वो हम कल देखेंगे आज हमारा यही तक परा ठैंक्यू ठैंक्यू बरिमाच